भारतीय नौसेना के पास इस वक्त air independent propulsion AIP technology वाली एक भी पनडुब्बी नहीं है। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो किसी पनडुब्बी को समंदर का शांत मगर खूंखार शिकार बना देती है। ये टेक्नोलॉजी पारंपरिक पनडुब्बियों को लंबे समय तक पानी की सतह के नीचे रहने में मदद करती है। भारत ने स्वदेशी रूप से AIP टेक्नोलॉजी का विकास कर लिया है और अगले साल तक भारतीय नौसेना के बेड़े में फ्रांसीसी स्कॉर्पीन पनडुब्बी पर फिट कर दी जाएगी। बहुत ही साधारण शब्दों में समझें तो सामान्य पनडुब्बियां पानी के अंदर ज़्यादा समय तक नहीं रह सकती हैं और उन्हें बार बार बैटरी चार्ज के लिए बाहर आना पड़ता है और ऐसे में अमेरिका और चीन जैसे देशों ने परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बियों का निर्माण कर लिया है, जो बिना शोर किए न सिर्फ तेज रफ्तार से समुद्र के अंदर चल सकती हैं, बल्कि कई महीनों तक समंदर के अंदर रह सकती हैं। लेकिन परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बियों के निर्माण में काफ़ी ज़्यादा खर्च आता है, लिहाजा परमाणु ऊर्जा का विकल्प air independent propulsion AIP technology है, जो पनडुब्बियों के चलने के समय के शोर को काफ़ी कर देती है और उसे लंबे वक्त तक समुद्र के अंदर रहने के लायक बनाती है। भारत के पास कुल 16 पनडुब्बियां हैं, जिनमें से सिर्फ एक पनडुब्बी ही परमाणु ऊर्जा से चलने वाली पनडुब्बी है और भारत लंबे समय से air independent propulsion AIP technology की तलाश में था। Air independent propulsion AIP technology के फायदे। AIP टेक्नोलॉजी बैटरी चार्ज होने के बीच पनडुब्बी की पानी के अंदर रहने की सहन शक्ति को तीन से चार गुना बढ़ा देती है, जिससे इसका पता लगने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। जैसे जैसे हिंद महासागर में चीनी नौसेना की मौजूदगी बढ़ती जा रही है, AIP वाली पनडुब्बियां बिना ट्रैक हुए उन पर बेहतर तरीके से नज़र रख सकती हैं। ये तकनीक पूर्वी हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी में विशेष रूप से उपयोगी साबित होगी। अरब सागर और पश्चिमी हिंद महासागर में यह पाकिस्तान के खिलाफ हमारी पानी के अंदर की युद्ध करने की क्षमता को बढ़ाएगी। भारतीय रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ के प्रमुख समीर कामत ने 6 जुलाई को Larsen and Toubro K M Naik heavy engineering complex में AIP एकीकरण और परीक्षण सुविधा का उद्घाटन किया। मझगांव डॉकयार्ड लिमिटेड एमडीएल में पनडुब्बी पर लगाए जाने से पहले 2025 के अंत तक इस एडवांस सिस्टम का निर्माण और टेस्ट कॉम्प्लेक्स में किया जाएगा। AIP संचालित पारंपरिक डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियां एसएसके परमाणु ऊर्जा से चलने वाली नावों और गैर AIP एसएसके के बीच में आती हैं। वे एक एसएसके को 10 से 14 दिनों तक पानी में डूबे रहने की अनुमति देते हैं, बिना अपनी बैटरी चार्ज करने के लिए सतह पर आने की आवश्यकता के, लेकिन इससे दुश्मनों के लिए इनका पता लगाना आसान हो जाता है। वहीं अन्य एसएसके करीब 48 घंटे तक पानी के नीचे रह सकते हैं। लेकिन ईंधन सेल आधारित AIP अद्वितीय है, क्योंकि यह जहाज पर अपनी हाइड्रोजन की आवश्यकता उत्पन्न करता है।
एक बार बनने के बाद इस तकनीक को बाकी स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बियों में लगाने से पहले और परीक्षण से गुजरना होगा। वहीं एक्सपर्ट्स ने बताया है कि नई तकनीक के साथ हथियार प्लेटफॉर्म को अपग्रेड करने से ऑपरेशनल तत्परता कम हो जाएगी, क्योंकि इसके मरम्मत में कम से कम एक साल लगेगा। भारतीय नौसेना जब एक बार AIP टेक्नोलॉजी हासिल लेता है तो फिर उसका बेड़ा पाकिस्तान के बेड़े से काफ़ी बेहतर स्थिति में होगा। पाकिस्तान के तीनों फ्रांसीसी अगोस्टा 90 बी पीएनएस खालिद, साद और हमजा AIP द्वारा संचालित हैं। पाकिस्तान को चीन के साथ पाँच अरब अमेरिकी डॉलर के सौदे के तहत 2023 के अंत तक आठ उनतालीस ए युआन क्लास AIP संचालित पनडुब्बियां मिलने की भी उम्मीद है। भारत लंबे समय से जर्मनी, फ्रांस और रूस से यह महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी हासिल करने की कोशिश कर रहा है। 2005 में भारत ने छह स्कॉर्पियन पारंपरिक पनडुब्बियों के निर्माण के लिए फ्रेंको स्पेनिश संघ आर्मरिस के साथ एक समझौता किया था। पांचवीं स्कॉर्पियन श्रेणी की पनडुब्बी जनवरी 2023 में भारतीय नौसेना में शामिल की गई। ये पनडुब्बियां भी AIP के बिना हैं, लेकिन उन्हें इस तकनीक के साथ फिर से तैयार करने की योजनाएं बन रही हैं। इन वागशीर एस ट्वेंटी सिक्स कलवरी क्लास का निर्माण किया जा रहा है और AIP क्षमता वाली तीन और इकाइयों की योजना है। भारतीय पनडुब्बी बेड़े में वर्तमान में 16 पारंपरिक पनडुब्बियां हैं और हाल ही में बनी छह पनडुब्बियों के अलावा बाकी तीस साल से ज़्यादा पुरानी हैं और उनके रिटायरमेंट की उम्र काफ़ी करीब है। पनडुब्बियों को शामिल करने में देरी की वजह से भारतीय नौसेना को अपने एस एस के दो सौ नौ एस, जर्मन एच डी डब्ल्यू एस और ई के एम एस रूसी किलो को 10 से 15 साल तक चालू रखने के लिए उन्हें बीच में ही ठीक करना पड़ा। भारत इस वक्त छह पनडुब्बियों का निर्माण कर रहा है और इस प्रोजेक्ट का नाम प्रोजेक्ट पचहत्तर आई है और भारत इसके लिए अलग अलग देशों से बात कर रहा है। एक बात तो साफ है कि अगर भारत इंडो पैसिफिक में चीन से प्रभावी तरीके से मुकाबला करना चाहता है तो उसे अंडरवाटर गेम को और बेहतर बनाना होगा। भारतीय नौसेना ने हाल ही में जर्मन थिसेनक्रुप और स्पेनिश नवांटिया की तरफ से पनडुब्बियों के निर्माण को लेकर मिले ऑफर का मूल्यांकन पूरा किया है। German shipbuilder ThyssenKrupp marine systems ने AIP तकनीक के साथ छह पारंपरिक पनडुब्बियों के निर्माण के लिए प्रोजेक्ट पचहत्तर के लिए बोली लगाने के लिए 2023 में भारतीय मझगांव डॉक्स लिमिटेड के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। टीकैम्स ने पिछले पचहत्तर वर्षों में 170 से ज़्यादा पनडुब्बियों का निर्माण किया है और दक्षिण कोरिया, तुर्की, इटली, इजराइल और सिंगापुर जैसे कई ग्राहकों के साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर सहयोग किया है। इसकी पारंपरिक पनडुब्बियां भारतीय नौसेना में भी हैं। उनमें से तीन का निर्माण एमडीएल के साथ स्वदेशी रूप से किया गया था। इस रेस में शामिल अन्य दावेदार स्पेन की नवांटिया के पास अभी तक कोई ऑपरेशनल AIP तकनीक नहीं है। 2023 में एस अस्सी पनडुब्बियों के लिए AIP बेस्ड सिस्टम के फैक्ट्री टेस्ट किए गए थे।
वहीं ये देखते हुए कि सौदे पर हस्ताक्षर करने के बाद पहली स्कॉर्पीन श्रेणी की पनडुब्बी को भारतीय नौसेना के बेड़े में शामिल होने में 11 साल लग गए, प्रोजेक्ट 75 आई के तहत बनने वाली पनडुब्बियों को ऑपरेशन में आने में कम से कम एक दशक लगने का अनुमान लगाया गया है। पनडुब्बियों के मामले में भारतीय नौसेना चीनी नौसेना से फोर रेशियो वन से पीछे है। 25 मार्च को भारतीय नौसेना ने पश्चिमी समुद्र तट पर अपनी पनडुब्बियों के एक समूह की आश्चर्यजनक तस्वीरें जारी की। अरब सागर में हाल ही में खत्म हुए अभ्यास में आठ पनडुब्बियों ने एक साथ काम किया था। भारतीय नौसेना अभी भी चीन की पनडुब्बी सेना के छिहत्तर प्लेटफार्मों से काफ़ी पीछे है, जिसमें आठ S S B N ballistic missile पनडुब्बी, तेरह एस एस एन परमाणु ऊर्जा चालित हमलावर पनडुब्बियां और पचपन एस एस के डीजल इलेक्ट्रिक पनडुब्बियां शामिल हैं। इससे पहले पूर्व भारतीय नौसेना प्रमुख एडमिरल हरि कुमार ने खुलासा किया था कि भारतीय नौसेना ने आईओआर के विभिन्न हिस्सों में संचालन के लिए एक साथ ग्यारह पारंपरिक पनडुब्बियों को तैनात किया था। स्वदेशी AIP को सितंबर 2025 में अपने पहले बड़े रिफिट से गुजरने पर आईएनएस कलवरी पनडुब्बी पर लगाया जाएगा। आईएनएस कलवरी एमडीएल द्वारा बनाई गई पहली स्कॉर्पीन श्रेणी की पनडुब्बी है। परिचालन पनडुब्बी को फिर से तैयार करने के लिए इसे आधे हिस्सों में काटना होगा और एक नया AIP खंड डालना होगा, जिससे इसकी लंबाई और वजन बढ़ जाएगा। फ्रांसीसी शिपबिल्डर नेवल ग्रुप इस जटिल प्रक्रिया में भारत की मदद करेगा।